आज की recipe बहुत ही ख़ास है। आज हम ब्रेड का इस्तेमाल करते हुए एक बहुत ही यूनिक और टेस्टी recipe बनाने वाले हैं, जिसे बनाना भी आसान है और खाने में ये बहुत मज़ेदार है। तो इसे बनाने के लिए ना सबसे पहले मैंने तीन ब्रेड लिए हैं। ब्रेड वाइट या ब्राउन जो भी आपके पास हो वो आप ले सकते हैं। अब एक प्लेट में मैंने पानी लिया है और ब्रेड को ना इसमें अच्छे से डिप कर लिया है और अब ब्रेड को अच्छी तरह निचोड़ेंगे और निचोड़ने के बाद इसे एक बोल में रखते जाएंगे। तीनों ही ब्रेड को इसी तरीके से पानी में डिप करके निचोड़ कर बोल में रख लिया है। अब इसके बाद ना आपको क्या करना है, आपको लेना है कच्चा आलू। आलू को ना मैंने छील लिया है और इसे ग्रेट करना है। आलू को ना पानी में ही घिसेंगे। तो बारीक वाले ग्रेटर से ना मैंने आलू को घिस लिया है। अब आपको क्या करना है, ये जो आलू के लच्छे हैं इन्हें बहुत अच्छे से दो तीन बार धोना है और उसके बाद ना इन्हें अच्छी तरीके से निचोड़ कर अलग निकाल लेना है। इनमें ज़्यादा पानी नहीं रहना चाहिए। अब देखिए जो हमने ब्रेड भिगो कर निचोड़ कर बोल में रखे थे ना, उसमें हम डाल रहे हैं प्याज। तो दो मीडियम साइज़ के प्याज को लंबाई में पतला पतला कट करके डाला है। जो आलू के लच्छे बनाए थे उन्हें निचोड़ कर डाल दिया है। एक हरी मिर्च बारीक कट करके डाली है, साथ में वन फोर्थ कप बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल दिया है। इसमें एक चौथाई चम्मच डाल देंगे अजवाइन, आधा चम्मच डालेंगे नमक और इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। ये जा रहा है इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर जिससे अच्छा कलर आ जाएगा। और इसमें हम एक चौथाई चम्मच डाल देंगे यहाँ पर गरम मसाला, आधा चम्मच धनिया पाउडर डाल दिया है। इसमें दो तीन पिंच हींग डाल दें। हींग डालने से ना इसका टेस्ट बहुत बढ़ जाएगा। अब इसमें एक चम्मच सफ़ेद तिल डाल दिए हैं। साबुत धनिया लिया था आधा चम्मच, जिसे हल्का सा दरदरा सा कूट कर डाला है। अब ना आप सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर हमने सारी चीज़ें मिक्स कर दी हैं। प्याज, आलू, ब्रेड वगैरह सारी चीज़ें मिक्स हो चुकी हैं। अब इसमें बाइंडिंग के लिए हमें डालना है बेसन। तो यहाँ पर आधा कप बेसन मैंने इसके अंदर डाल दिया है। और अब इसमें अच्छा सा क्रिस्प लाने के लिए मैं डाल रही हूँ एक चम्मच बारीक वाली सूजी। इसकी जगह आप चावल का आटा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे और इसका एक डो तैयार कर लेंगे। इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है। जो ब्रेड का मॉइस्चर है, आलू और प्याज का मॉइस्चर है, उसी में ये बंध जाता है। अब आपको क्या करना है, इसके छोटे-छोटे इस तरीके से पकौड़े बनाने हैं और बस इन्हें गरम तेल में डालते जाना है। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और गरम तेल में ये ब्रेड के बने हुए पकौड़े हम डालते जाएंगे। तो इस तरह के ब्रेड आलू प्याज के पकौड़े आपने पहले कभी नहीं बनाए होंगे, एक बार इन्हें ट्राई ज़रूर कीजिएगा। ये बहुत ही टेस्टी चटपटे होते हैं और इन्हें बनाना बहुत आसान है। इन्हें आप कभी भी किसी भी मौके पर बना सकते हैं। तो अब आप ना इन्हें उलट पलट कर फ्राई कर लेंगे। डार्क गोल्डन ब्राउन होने तक आप इन्हें फ्राई करें। ये बहुत ही क्रिस्पी कुरकुरे बनते हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं।
पकौड़े हो चुके हैं फ्राई, इन्हें हम निकाल लेते हैं। देखिए कभी-कभी ऐसा होता है जब घर में ब्रेड आती है ना तो फर्स्ट ब्रेड और लास्ट ब्रेड बच जाती है, उन्हें कोई नहीं खाता। तो उन ब्रेड का इस्तेमाल करके भी आप ये पकौड़े बना सकते हैं और सब इन्हें बहुत ही मज़े से खाएंगे। तो ये क्रिस्पी कुरकुरे ब्रेड के बने हुए पकौड़े आप अपने घर में ज़रूर बनाएं। अगर आज की recipe पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।